दोस्तों, आज बात करेंगे कि नवंबर में हमें 2023 में क्या ट्रेंड देखने को मिला सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी की अगर बात करें तो। अब हमको सभी को पता है कि यहाँ पर आपको अच्छे खासे Diwali offers, year end offers आज की डेट में देखने को मिल रहे हैं, लेकिन मैंने तीन major sub four metre compact SUV उठाई है और उसके साथ साथ कुछ और भी उठाई है जो कि आपके टॉप थ्री में नहीं आती है, और उनके सेल्स डेटा को देखेंगे और समझेंगे कि कैसा कुछ ट्रेंड जो है वो मार्केट में चल रहा है। अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो हमें एक चीज बड़ी कॉमन देखने को मिल रही है, वो ये कि जो टॉप तीन गाड़ियाँ हैं वो सभी वो गाड़ियाँ हैं जिनके हाल में यानी कि एक साल के अंदर अंदर फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च किए गए हैं, यानी कि वो गाड़ियाँ रिवैम्प होकर आई हैं, उसके बाद में उनके सेल्स फिगर्स को एक बूस्ट देखने को मिला है। अब यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि सब फोर मीटर एसयूवी मार्केट का 10% जो है वो डिक्लाइन था अक्टूबर के मुकाबले, लेकिन फिर भी जो है वो ठीक ठाक कुछ गाड़ियों ने कर लिया। टाटा nexon, मारुति BREZZA और Hyundai venue वो तीन गाड़ियां हैं जो कि टॉप में रही, जिन्होंने दस हजार का मार्क जो है वो क्रॉस किया। उसके अलावा जो सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट CARS हैं वो दस हजार के आसपास नहीं आ पाई। एक एक करके सारी एसयूवीज की परफॉर्मेंस को नजर डालते हैं। अब यहाँ पर मैंने आपको एक चार्ट दिखाया है जिसमें आप देख सकते हो कि उसमें नवंबर का डेटा है, अक्टूबर का डेटा है, मंथ के हिसाब से ग्रोथ है, उसके अलावा मार्केट शेयर है और ईयर ऑन ईयर आपका मार्केट शेयर और आपकी एवरेज सेल्स जो है वो छह महीने की वो दिखाई गई है। यहाँ पर आप देख सकते हो टाटा nexon सबसे ज्यादा नंबर्स के साथ में जो है वो निकल कर आई है, क्योंकि इसका अभी अभी फेसलिफ्ट आया है। उसके अलावा इस गाड़ी के अंदर कुछ ऐसे फीचर्स इंट्रोड्यूस किए गए हैं, कुछ ऐसे फीचर्स दिए गए हैं जिस वजह से काफी ज्यादा अट्रैक्ट कर रही है कस्टमर्स को। इसकी बिल्ड क्वालिटी तो शानदार थी ही, उसके साथ साथ यहाँ पर एडिशनल सेफ्टी फीचर्स जैसे कि छह एयरबैग्स को मैंडेटरी कर दिया है सारे वेरिएंट्स में यहाँ पर दिए गए हैं। एलईडी हेडलैम्प वगैरह आपको बेस वेरिएंट से ही देखने को मिल जाते हैं। चौदह हजार नौ सौ सोलह गाड़ियां ये नवंबर 2023 में जो है वो बिकी हैं और ये सबसे टॉप का नंबर है जो कि आपको देखने को मिला है। हालांकि अक्टूबर के मुकाबले ये थोड़ा सा कम है, लेकिन फिर भी this car has performed really well. और अगर इसकी एवरेज सेल्स की बात करें छह महीने की तो तेरह हजार चार सौ सतहत्तर गाड़ियां जो है ये बिक रही हैं छह महीने के अंदर अंदर, जो एवरेज निकल के आ रहा है। अब यहीं पर दूसरे नंबर पर आपकी आ जाती है चहेती रिलायबल और आपकी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गाड़ी जो कि आपकी मारुति की BREZZA, जो तेरह हजार तीन सौ तिरानवे गाड़ियां बिकी हैं और अक्टूबर में अगेन ये जो है सोलह हजार पचास बिकी थी, तो उस हिसाब से थोड़ी कम बिकी है, लेकिन वो कहीं ना कहीं थोड़ा ऊपर नीचे चलता रहता है। पूरे मार्केट का ट्रेंड जो है वो कभी-कभी थोड़ा ऊपर नीचे चलता है। लेकिन इस गाड़ी का आपका अगर आप छह महीने का एवरेज देखोगे तो वो आपका nexon से बेहतर है, जो कि चौदह हजार तीन सौ सत्तावन गाड़ियां हैं। अब भैया बात कर लेते हैं तीसरे नंबर की गाड़ी की, जो कि दस हजार को थोड़ा सा क्रॉस करके आगे आई है, जो है आपकी ग्यारह हजार एक सौ अस्सी गाड़ियों के साथ में Hyundai की venue। इस गाड़ी का भी कुछ टाइम पहले हमने फेसलिफ्ट देखा था जिसमें इसमें कनेक्टेड टेल लाइट्स आपको देखने को मिली थी, उसके साथ साथ आपको फ्रंट फेशिया जो है वो चेंज कर दिया था, ग्रिल जो है आपकी थोड़ी सी ग्लॉसी कर दी थी। तो यहाँ पर ये कुछ चीजें हैं जिस वजह से ये गाड़ी जो है वो अच्छा परफॉर्म कर रही है और दस हजार का मार्क क्रॉस कर पा रही है। एवरेज सेल्स इसकी छह महीनों की ग्यारह हजार एक सौ दो गाड़ियां हैं। अब चौथे नंबर पर कौन सी गाड़ी आ जाती है हमारी, तो ये आ जाती है हमारी किया की sonet, जो कि आपकी venue की सिस्टर है। यहाँ पर इस गाड़ी में आपको छह हजार चार सौ तैंतीस गाड़ियां जो है वो देखने को मिली हैं, जो कि मतलब आधे के बराबर है वेन्यू के मुकाबले अगर देखा जाए तो उसका रीजन ये भी है कि इसका फेसलिफ्ट बहुत सारे टाइम से अवेटेड है और अब इसका फेसलिफ्ट फाइनली लॉन्च हो चुका है, जिसमें कि आपको एडास वगैरह भी देखने को मिल रहा है। और अभी फाइनल जो रिवील है वो मेरे ख्याल से 12 या 14 दिसंबर को होने वाला है, जिसके हिसाब से इसकी ऑफिशियल बुकिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएँगी। अगर इसकी मंथली एवरेज सेल जो छह महीने की है उसकी बात करूँ मैं तो फाइव नाइन सिक्स नाइन जो है वो आपको देखने को मिल रही है। उसके बाद में दोस्तों पाँचवें नंबर पे आ जाती है हमारी allrounder performer powerful most powerful car in the segment जो कि आपकी आएगी, वो आ जाती है Mahindra XUV three double जो कि four six seven three units के साथ में हमें देखने को मिलती है। यहाँ पर इस गाड़ी के मोटा मोटा पाँच हज़ार यूनिट्स जो है वो सेल हुए हैं। इसका अगेन रीजन यही है कि गाड़ी बहुत ज़्यादा ओल्ड लुक्स के साथ में आती है। उसके अलावा यहाँ पर इसके इंटीरियर भी बहुत ज़्यादा डेटेड लगते हैं और यहाँ पर इस गाड़ी में आपको एक टर्बो स्पोर्ट पेट्रोल वाला वेरिएंट भी देखने को मिल जाता है, लेकिन इसके इंटीरियर्स जो हैं वो जो बेज कलर वाले इंटीरियर्स आते हैं वो कहीं ना कहीं लोगों को अब बिल्कुल भी पसंद नहीं आते हैं। इस गाड़ी का भी फेसलिफ्ट राउंड द क्लॉक है, किसी भी टाइम जो है वो रिवील हो सकता है और उसकी टेस्टिंग वगैरह चल रही है। बहुत बार उसको स्पाइस शॉट्स में देखा गया है। तो यहाँ पर इस गाड़ी का भी फेसलिफ्ट आने के बाद में उम्मीद है कि इसकी सेल्स को जो है वो बूस्ट देखने को मिलेगा। अगर इसकी छह महीने की एवरेज की बात करें तो four nine two eight cars यानी कि मोटा मोटा पाँच हज़ार गाड़ियाँ आपको देखने को मिल जाती हैं। उसके बाद में दोस्तों बात कर लेते हैं अपने फ्रेंच मैन्युफैक्चरर्स की, जो कि आपके आ जाएँगे निसान और रेनॉल्ट। यहाँ पर दोनों के पास में एक एक गाड़ी है पोर्टफोलियो में। निसान मैग्नाइट की पहले बात कर लेते हैं, जिसका फेसलिफ्ट अभी कुछ टाइम पहले आया था। निसान की फ़िलहाल इंडिया में ये एक ही गाड़ी है जो कि आपको देखने को मिलती है, जो चौबीस गाड़ियाँ जो हैं वो बिकी हैं नवंबर में, जो कि मतलब बहुत कम है एक तरीके से। और उसके साथ साथ यहाँ पर आपको डिक्लाइन ही डिक्लाइन देखने को मिलेगा। और अगर पूरे छह महीने का एवरेज निकाले तो ढाई हज़ार गाड़ियों के आसपास चौबीस सौ अस्सी गाड़ियाँ जो है ये निकल कर आती हैं। यहाँ पर इस गाड़ी में निसान मैग्नाइट में आपका एएमटी वेरिएंट भी लॉन्च हुआ है, जैसे कि आपको kiger में पहले एएमटी देखने को मिलता था, लेकिन मैग्नाइट में नहीं देखने को मिलता था। तो यहाँ पर इसका एएमटी वेरिएंट भी आपके लिए लॉन्च हुआ है। अब फाइनली दोस्तों आ जाती है यहाँ पर हमारी रेनो की kiger, जिसका काफ़ी ज़्यादा खराब टाइम चल रहा है और इसकी सिर्फ़ और मात्र 530 गाड़ियाँ पूरे नवंबर में निकली हैं। अगर हम इसको अक्टूबर के मार्केट से भी कंपेयर करेंगे तो अक्टूबर में 912 गाड़ियाँ जो है ये गई हैं तो 41 परसेंट का इसमें डिक्लाइन देखने को मिला है। और यहाँ पर अगर इसके छह महीने की सेल्स निकालें तो वो भी जो है बारह गाड़ियाँ बैठती हैं। तो ये बहुत ही कम नंबर्स हैं और इसके साथ में रेनो को सोचना चाहिए कि उनको अपनी गाड़ी में क्या कुछ करना है। डेफिनेटली मैं एक सजेशन रेनो को यहाँ पर ये देना चाहूँगा कि उनको इसकी फ्यूल इकोनॉमी को इंक्रीज करना चाहिए, उस पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि वन लीटर टर्बो वाला इंजन जो है वो फ्यूल एफिशिएंट नहीं है, बारह से तेरह लोकल में और मैक्सिमम पंद्रह सोलह हाईवे पर जाता है। तो कहीं ना कहीं ये सोचने वाली बात हो जाती है कि थाउज़ेंड सीसी वाला इंजन लिया भी तो भी वो परफॉर्मेंस दे रहा है, लेकिन वो माइलेज नहीं दे रहा है। दोस्तों ये कुछ था यहाँ पर जो आपकी सात गाड़ियाँ आपको sub four metre compact SUV space में देखने को मिल जाती है, उनकी क्या कुछ परफॉर्मेंस और उनकी क्या कुछ मार्केट में सेल्स वगैरह चल रही है। यहाँ पर।
हम उम्मीद करते हैं कि जिन गाड़ियों की परफॉर्मेंस जो है वो इतनी अच्छी नहीं जा रही है, उनके फेसलिफ्ट वगैरह आने के बाद में उनकी परफॉर्मेंस जो है वो इंप्रूव हो और सारे कार मैन्युफैक्चरर्स इंडिया में रहें, कोई भी छोड़ के ना जाए, ताकि लोगों के पास में कॉम्पिटिशन और ऑप्शन अवेलेबल हो। Thank you so much for watching this video. अगर आप कोई नई गाड़ी प्लान कर रहे हैं तो आप हमारे कार कंसल्टेंसी से कनेक्ट कर सकते हैं। हम आपकी सारी डिटेल्स गैदर करके आपके लिए कॉल बैक अरेंज करेंगे और आपको आपके लिए बेस्ट पॉसिबल CARS जो है वो सजेस्ट करेंगे और आपका कार बाइंग प्रोसेस ईज करेंगे। Thank you so much for watching the video. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, चैनल को शेयर, सब्सक्राइब वगैरह कर दीजिएगा। Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।